The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं The Live TV और मैं हूँ आपके साथ मुनमुन रहमान। कर्नाटक में BJP से सभी ने पलड़ा झाड़ लिया है और शायद यही वजह है कि BJP लगातार हार की तरफ बढ़ रही है और कांग्रेस का पलड़ा मजबूत हो रहा है। आपको बता दें कि BJP के BJP से सभी ने पलड़ा झाड़ लिया है, चाहे आप हिंदुओं की बात कर लीजिए, दलितों की बात कर लीजिए, ईसाई धर्म की बात कर लीजिए या फिर मुस्लिमों की बात कर लीजिए। जो एग्जिट पोल सामने आ रहे हैं उसमें तो यह भी कहा जा रहा है कि कर्नाटक में मुस्लिमों के वोट को, मुस्लिमों के जो वोट हैं वो BJP को बिल्कुल भी नहीं मिले हैं। इसी के साथ BJP का जो लॉयल वोटर है लिंगायत समुदाय, जिसे खुश करने के लिए BJP ने मुस्लिम आरक्षण खत्म करके उसके पाले में दो प्रतिशत आरक्षण जो है वो दे दिया, लेकिन उसके बावजूद भी लिंगायत वोट शेयर में कुछ भी बढ़ोतरी जो है BJP को यहां पर नहीं दिख रही है। लिंगायत के जितने वोट BJP को पिछली बार मिले थे, इस बार भी उतने ही वोट प्रतिशत जो है BJP को मिलने का अनुमान है। वहीं अगर आप कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस के चार प्रतिशत वोट जो है वो बढ़ गए हैं। और इसी के साथ अगर आप दलितों की बात करें तो दलितों के वोट जो हैं उसमें भी कांग्रेस कांग्रेस के पाले में जो है वो बढ़ोतरी हुई है और BJP को यहां पर जो है इसमें भी नुकसान पहुंचा है। पिछली बार दलितों के वोट जो है वो कांग्रेस को छियालीस प्रतिशत वोट मिले थे, लेकिन इस बार के एग्जिट पोल में कांग्रेस को साठ प्रतिशत मिलने के अनुमान है, यानी कि चौदह प्रतिशत वोट शेयर जो है कांग्रेस के पाले में दलितों का जो है वो बढ़ गया है। इसी के साथ आपको बता दें कि यहां पर BJP को दलित का पांच प्रतिशत वोट का नुकसान हुआ है, यानी कि दलित भी, दलित जो हैं वो भी BJP से यहां पर पीछा छुड़ा रहे हैं, ईसाई भी यहां पर BJP से पीछा छुड़ा रहे हैं, मुस्लिम भी छुड़ा रहे हैं और जो लिंगायत समुदाय है उसमें भी जो है बढ़ोतरी नहीं हुई है। ये तब है दोस्तों जब BJP ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी, कई रोड शो किए, कई रैलियां की, यहां तक कि ईसाई धर्म के लोगों को खुश करने के लिए चर्चों के चक्कर लगाए, पादरियों से मिले, खूब फोटो तस्वीरें खिंचाई, लेकिन उसके बावजूद भी यहां पर BJP को वोट शेयर में जो है वो बढ़ोतरी नहीं मिल रही। आज तक का एग्जिट पोल सामने आ गया है जिसके द्वारा यह समझाया गया है और बताया गया है कि BJP को किस धर्म से कितने प्रतिशत वोट मिलने का अनुमान है और पिछली बार कितने मिले थे और इस बार BJP को कितने वोट प्रतिशतों में नुकसान हुआ है। आप देखिए अपनी स्क्रीन पर आज तक का ट्वीट देख रहे हैं जिसमें लिखा है कि कर्नाटक के एग्जिट पोल में मुस्लिमों के मुस्लिमों के वोट BJP को बिल्कुल भी नहीं मिले हैं। इस बात का भी अनुमान लगाया जा रहा है, चाहे दलित की बात कर लीजिए, चाहे ईसाई की बात कर लीजिए, चाहे आप मुस्लिम वोट की बात कर लीजिए, BJP के पाले में वोट जो है वो लगातार उसमें कटौती हो रही है और कांग्रेस को जो है उसमें बढ़त मिल रही है। इसी के साथ अब आज तक के आज तक का जो एग्जिट पोल सामने आ रहा है वो मैं आपके सामने रख रही हूं। सबसे पहले आप यहां पर देखिए मुस्लिमों के वोट जो हैं वो किसे और कितने मिले।
यहाँ पर आज तक ने 2018 और 2023 का कंपैरिजन कर रखा है, यानी कि 2018 में BJP को कितने प्रतिशत वोट मिले थे और 2023 में कितने प्रतिशत वोट मिले हैं और इस बीच BJP को, BJP का कितना वोट शेयर जो है वो घटा है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कांग्रेस को 88 प्रतिशत वोट मिला है मुस्लिमों का और पिछले साल की तुलना में ये वोट प्रतिशत ज़्यादा है, क्योंकि पिछली बार जो है वो कांग्रेस को यहाँ पर 78 प्रतिशत मुस्लिम वोट मिला था, लेकिन 2023 की बात करें तो 88 प्रतिशत वोट मिलने का अनुमान यहाँ पर लगाया जा रहा है। BJP का देखिए, BJP का हाल जो है वो बहुत बुरा है। 2018 में BJP को 6 प्रतिशत वोट मिले थे, लेकिन 2023 की बात करें तो BJP के पाले में सिर्फ 2 प्रतिशत वोट देने, वोट जाने का ही अनुमान जो है वो लगाया जा रहा है। जेडीएस की बात करें तो जेडीएस को यहाँ पर 8 प्रतिशत वोट 2018 में भी मिले थे और 2023 के एग्जिट पोल में भी 8 प्रतिशत वोट मिलने का अनुमान जो है वो लगाया जा रहा है। अब इन सब में अगर आप राउंड फिगर देखेंगे तो BJP को यहाँ पर ज्यादा नुकसान हुआ है, क्योंकि BJP का वोट शेयर घट गया है। और आपने देखा कि किस तरीके से BJP ने चुनाव से पहले ही मुस्लिम आरक्षण कोटा जो है वो खत्म कर दिया और उसको वो कालिंगा और लिंगायत समुदाय में बांट दिया, लेकिन उसके बावजूद भी BJP को यहां पर अच्छे परिणाम नहीं मिले। लिंगायत समुदाय, वो कालिंगा समुदाय को खुश करने की बेहद कोशिश की गई, लेकिन उसके बावजूद भी BJP को फायदा नहीं मिला और BJP का वोट शेयर भी वहीं का वहीं है। इसी के साथ आपको बता दें कि कर्नाटक चुनाव में आखिरी पड़ाव पर बजरंग बली, बजरंग दल जैसे संगठन को बैन करने का मुद्दा भी जोरों शोरों से गरमाया। कांग्रेस ने जैसे ही वादा किया कि हम बजरंग दल जैसे संगठन को बैन कर देंगे, उसके बाद BJP ने यह मुद्दा बनाने की कोशिश की, लेकिन इस मुद्दे से कांग्रेस को फायदा मिला और BJP को यहां पर कुछ खास फायदा जो है वो नहीं मिला। इसी के साथ आपको आगे दिखाते हैं लिंगायत समुदाय का वोट प्रतिशत। यहां पर अपनी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि 2018 में कांग्रेस को 16 प्रतिशत लिंगायत समुदाय का वोट मिला था। अब आप देख रहे हैं कि 2023 के एग्जिट पोल में 20 प्रतिशत मिलने की संभावना जो है वो जताई जा रही है, यानी कि यहां पर भी 4 प्रतिशत की बढ़ोतरी कांग्रेस के पाले में देखी जा रही है। लेकिन BJP के लिए यहां से भी बुरी खबर है। वो कैसे है? BJP को 2018 में भी चौसठ प्रतिशत वोट जो है लिंगायत समुदाय का मिला था और 2023 के एग्जिट पोल में भी चौसठ प्रतिशत ही वोट शेयर मिलने की संभावना, अनुमान जो है वो लगाया जा रहा है, यानी कि बिल्कुल भी बढ़ोतरी नहीं हुई है। और इसी लिंगायत समुदाय को BJP ने मुस्लिम आरक्षण कोटा खत्म करके दो प्रतिशत आरक्षण जो है वो लिंगायत समुदाय के पाले में भेज दिया, उनके पाले के लिए रख दिया, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर BJP के हाथ कुछ भी नहीं लगा। तो BJP से सभी पलड़ा झाड़ रहे हैं, चाहे लिंगायत समुदाय हो, चाहे ईसाई समुदाय हो, चाहे मुस्लिम समुदाय हो या चाहे दलित समुदाय हो। यहाँ पर आप ईसाई का देखिए कि ईसाइयों के वोट किसे कितने मिले, कितने मिलने के अनुमान हैं। यहाँ पर कांग्रेस को ईसाइयों के अड़सठ प्रतिशत वोट मिलने का अनुमान है। BJP की बात करें तो BJP के लिए यहाँ से भी बुरी खबर है, सिर्फ सत्रह प्रतिशत ही वोट शेयर मिलने का जो है अनुमान, संभावना जताई जा रही है। जेडीएस की बात करें तो जेडीएस को पांच प्रतिशत। वहीं दलितों का भी आंकड़ा आपके सामने रख रहे हैं कि दलित वोट शेयर में BJP को यहां पर कितना नुकसान हुआ है। पिछली बार दलितों के वोट कांग्रेस को छियालीस प्रतिशत।
वोट मिले थे। इस बार एग्जिट पोल में कांग्रेस को 60 प्रतिशत वोट शेयर मिलने का अनुमान है, सात प्रतिशत वोट मिलने के अनुमान संभावना जो है वो जताई जा रही है। इसी के साथ आपको बता दें कि BJP की, BJP को दलितों के 22 प्रतिशत वोट मिले हैं और उसे इन वोटों में पाँच प्रतिशत का नुकसान हुआ है, यानी कि यहाँ भी BJP को नुकसान जो है वो देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ आप सारी तस्वीर जो है वो समझ रहे हैं। आज तक के एग्जिट पोल में यह भी बताया गया है कि किस वर्ग के लोगों ने BJP और कांग्रेस को कितने प्रतिशत वोट दिए और कितने प्रतिशत वोट मिलने की जो है वो संभावना है। यहाँ पर आप देखिए कि किस वर्ग का किसे कितना वोट, यहाँ पर दिखाया गया है कि युवाओं का जो वोट शेयर है वो कांग्रेस के साथ ज्यादा है। आज तक अपने एग्जिट पोल में ये दावा कर रहा है, ये कह रहा है कि कांग्रेस की जीत के पीछे युवाओं का वोट जो है वो बताया जा रहा है। कांग्रेस को युवाओं का समर्थन है और यहाँ पर युवा जो है उनकी संख्या जो है एक करोड़ ग्यारह लाख है। 18 से 30 वर्ष के युवा जो है उनकी संख्या एक करोड़ से ग्यारह लाख है और ऐसे युवाओं को समर्थन कांग्रेस के साथ है। यहाँ पर बताया भी गया है कि किस वर्ग और किस एज ग्रुप के लोगों का, अ, लोगों का वोट शेयर BJP और कांग्रेस के साथ कितना प्रतिशत है। 18 से 25 वर्ष की बात करें तो 44 प्रतिशत वोट शेयर कांग्रेस के साथ है और 35 प्रतिशत BJP के साथ है। 26 से 35 वर्ष के, अ, लोगों का वोट चवालीस प्रतिशत कांग्रेस के साथ है और बत्तीस प्रतिशत BJP के साथ है। 36 से 50 वर्ष के लोगों का वोट जो है वो बयालीस प्रतिशत कांग्रेस के साथ है और चौंतीस प्रतिशत BJP के साथ है। इक्यावन से 60 वर्ष की बात करें तो 36 प्रतिशत यहां पर कांग्रेस के साथ हैं, इक्यावन से 60 वर्ष के लोग, और BJP के साथ 38 प्रतिशत लोग हैं। BJP को यहां पर इकसठ वर्ष से ज्यादा जो लोग हैं वो यहाँ पर BJP को ज्यादा समर्थन कर रहे हैं। 40 प्रतिशत लोग जो हैं BJP को यहाँ पर अपना वोट दे रहे हैं और कांग्रेस को महज सैंतीस प्रतिशत। तो यहाँ आप देख सकते हैं। इसी के साथ एक और यहाँ पर देखिए, इसी के साथ आपको दिखाते हैं कि मजदूर, किसान और बेरोजगार और गृहिणी ये क-, किसे वोट दे रहे हैं और कितना प्रतिशत इनका वोट जो है वो किस पार्टी के पाले में है। कांग्रेस के पाले में ज्यादा है, जाहिर सी बात है, इसलिए यहाँ पर जो है, अ, BJP पिछड़ती हुई दिख रही है। मजदूर जो है वो 50 प्रतिशत कांग्रेस के साथ हैं और 27 प्रतिशत BJP को वोट शेयर देने की संभावना है। किसान जो है वो 36 प्रतिशत वोट जो है उनका कांग्रेस के साथ है, चौंतीस प्रतिशत BJP के साथ है। बेरोजगार की बात करें तो बेरोजगारी एक बहुत बड़ा मुद्दा है। कर्नाटक चुनाव में भी बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा बनकर उभरा। बेरोजगार बयालीस प्रतिशत कांग्रेस को वोट दे रहे हैं और पैंतीस प्रतिशत BJP को। गृहिणी की बात करें तो गृहिणी 45 प्रतिशत कांग्रेस को और पैंतीस प्रतिशत BJP को। तो यहां पर भी BJP कांग्रेस से पिछड़ती हुई नजर आ रही है। आज तक के एग्जिट पोल में यह भी दिखाया गया है कि दस हजार से कम आय वाले लोग जो हैं, परिवार जो हैं, वो भी चवालीस प्रतिशत कांग्रेस के साथ हैं और BJP के साथ महज तैंतीस प्रतिशत परिवार जो हैं वो वोट करते हैं। दस, दस से बीस हजार के बीच जिनकी आय है उनमें से इकतालीस प्रतिशत लोग जो हैं वो कांग्रेस के साथ हैं और चौंतीस प्रतिशत BJP के साथ हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि BJP ने बजरंग बली जैसे मुद्दे को खूब भुनाने की कोशिश की, लेकिन इसका फायदा यहां पर BJP को नहीं मिला, बल्कि कर्नाटक में मुस्लिमों का वोट शेयर, दलितों का वोट शेयर, यहां पर जो लिंगायत समुदाय है, ईसाई समुदाय है, दलित समुदाय है, उनका भी वोट शेयर जो है वो BJP के लिए घट गया है। अब आप यहां पर देख सकते हैं कि कर्नाटक में किसकी सरकार बन रही है और किस पार्टी के पाले में कितना वोट जो है वो जा रहा है। आप इस एग्जिट पोल को लेकर और जिस तरीके से BJP का सभी ने साथ छोड़ दिया है, BJP से सभी ने पलड़ा झाड़ लिया है, चाहे आप हिंदुओं की बात कर लीजिए, दलितों की बात कर लीजिए, ईसाइयों की बात कर लीजिए, मुस्लिमों की बात कर लीजिए, या फिर उनका लॉयल वोटर लिंगायत समुदाय की बात कर लीजिए, उसे लेकर क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।